Hello friends, welcome here. कैसे हैं आप सब? Hope you all are doing good. मैं फिर से आ गई आप लोगों के लिए न्यू रीडिंग लेकर। एंड आज की रीडिंग में हम लोग चेक करेंगे कि aapke person इस टाइम आपको लेकर, इस रिश्ते को लेकर क्या soch rahe हैं। साइकिक टैरो है मेरे पास, जिसमें से हम चेक करेंगे कि उनके माइंड में इस टाइम क्या चल रहा है, aapke person आपको लेकर क्या soch rahe हैं, इस रिश्ते को लेकर क्या soch rahe हैं, उनका नेक्स्ट मूव क्या होगा, उनके माइंड में इस टाइम सब कुछ क्या चल रहा है, राइट। लेकिन उससे पहले हम लोग चेक करते हैं कि आप दोनों के रिश्ते में म्यूचुअली चल क्या रहा है, right. Without wasting much time चलते हैं रीडिंग की ओर। ये रीडिंग एक timeless reading है, जब भी देखेंगे रेजोनेट करेगी। ये रीडिंग एक जनरल रीडिंग है, तो ज़रूरी नहीं है सभी बातें सभी से रेजोनेट करें। जितनी आपसे रेजोनेट करे उसे रखें and leave the rest open रहें, ओपन माइंड के साथ देखें, टेंशन ना लें एंड पॉजिटिव रहें। Please divine universe, archangels, guardian angels, holy spirit, spirit guides, बताइए कि मेरे व्यूअर्स के लाइफ में, लव लाइफ में, रिलेशनशिप में क्या चल रहा है, राइट। ओम साई राम। एग्जॉशन, स्ट्रेस, आप लोगों के रिश्ते में कार्ड्स ऐसे आए हैं कि बहुत स्ट्रेस है। अब मैं किसी एक ही पर्टिकुलर सिचुएशन नहीं निकालूंगी, ये रीडिंग सबके लिए होगी, तो मैं सिर्फ वो मैसेजेस लूँगी जो कि सबको लगे कि हमारे लिए हैं, ठीक है। कोई एक सिनारियो नहीं बनाऊंगी, क्योंकि सिनारियो मैक्सिमम टाइम अलग-अलग होते हैं, लेकिन सिचुएशन सेम होती है। फर्स्ट थिंग इज दिस कि आप लोगों के रिश्ते में बहुत स्ट्रेस है, बहुत परेशानियां हैं। एरीज, लियो, सैज आप या aapke person हो सकते हो, ठीक है। आपके अपनों से आपको बार-बार धोखा मिलता है, aapke person की लाइफ में उनको बार-बार बहुत धोखे मिले हैं, जिसकी वजह से ऑलरेडी आप लोगों के एक्सपीरियंसेस बहुत बुरे हैं। थर्ड पार्टी सिचुएशन डेफिनेटली आपको बहुत हर्ट कर रही है, और थर्ड पार्टी सिचुएशन हो सकती है किसी करीबी की, aapke person ने किसी और को चूज़ कर लिया, वो भी हो सकती है कि aapke person ही आपके फेवर में नहीं है, अपनी फैमिली की सुन रहे हैं, किसी और की सुन रहे हैं। बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी इन चीज़ों की है। अपने काम पे ज़्यादा फोकस है, वो पॉसिबिलिटी भी हो सकती है। दैट मीन्स स्ट्रेस बहुत है, और ये स्ट्रेस सिर्फ अपनों की वजह से है। अपने ही बात नहीं मान रहे, अपने ही अपनों को नहीं समझ रहे, अपने ही नहीं समझ पा रहे कि आप उनके लिए क्या हो, जिसकी वजह से आपके लाइफ में स्ट्रेस इंक्रीज होता जा रहा है, वेटिंग पीरियड बढ़ता जा रहा है कि कब चीज़ें स्मूथ होंगी, जो आप डिज़र्व करते हो आपको मिलेगा। इस टाइम आपकी लाइफ में चल रहा है एग्जॉशन, पूरी तरह से वेट करते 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 आपको लगता है कितना और वेट यार, कभी आएगा भी ये पर्सन या नहीं, कभी समझेंगे भी ये पर्सन या नहीं, कभी मेरे ट्रस्ट पर, मेरे विश्वास पर, मेरी उम्मीदों पर ये पर्सन खरे भी उतरेंगे या नहीं, या फिर हमेशा यही एनर्जी रहेगी कि हम रन कर रहे हैं तो ये चेस कर रहे हैं, ये चेस कर रहे हैं तो हम रन कर रहे हैं, हम चेस कर रहे हैं तो ये रन कर रहे हैं, हम कुछ नेक्स्ट स्टेप चाह रहे हैं तो ये किसी और की सुन रहे हैं, थर्ड पार्टी सिचुएशन लगातार इफेक्ट कर रही है। बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है। बात हो रही है तो भी स्ट्रेस है, बिकॉज जो कदम आप चाहते हो वो नहीं आ पा रहा थर्ड पार्टी सिचुएशन की वजह से। बात नहीं हो रही है तो ऑब्वियसली ये पर्सन आपको मिले नहीं पा रहा और आप बात करने के लिए कि क्या है, क्यों है, किस तरीके से है, उसकी लाइफ में क्या चल रहा है, मतलब आप दोनों का ना कनेक्शन हटा नहीं हुआ है। चाहे आप बोलते हो कि हाँ मैंने कनेक्शन हटा लिया है, अब मैं ज़्यादा नहीं सोच रहा हूँ या नहीं सोच रही हूँ अपने पर्सन के बारे में, लेकिन ये स्ट्रेस और ये एग्जॉशन का कार्ड दिखा रहा है कि बेशक आपने ऊपर लेयर चढ़ा ली है कि मुझे नहीं सोचना है, मुझे लाइफ में आगे बढ़ना है, मुझे स्टक नहीं रहना है, लेकिन बहुत स्ट्रेस है, बहुत एग्जॉस्टेड हो आप। कहते हैं कि नेगेटिव एनर्जी जो होती है ना, पॉजिटिव एनर्जी से भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है। जब हम इतने किसी को किसी सिचुएशन में स्टक होते हैं, नेगेटिव होते हैं, एग्जॉस्टेड होते हैं, हमें लगता है हमारी लाइफ फ्रस्ट्रेटेड हो गई है, हम घुट घुट के जी रहे हैं, तो उस सिचुएशन से आप मूव ऑन नहीं कर रहे हो, उस सिचुएशन में आप पूरी तरह से इन्वॉल्व हो, राइट। और देखते हैं कार्ड्स क्या कहते हैं कि आपकी सिचुएशन कैसी चल रही है। ओम साई राम। सेलिब्रेशन। हो सकता है आपको रिश्ते दिखाए जा रहे हैं, आपके पर्सन को रिश्ते दिखाए जा रहे हैं, ठीक है, या फिर थर्ड पार्टी सिचुएशन कोई अदर रोमांटिक पर्सन है आप लोगों के पर्सन की लाइफ में, जिसकी वजह से आप बहुत परेशान हो गए हो, बहुत स्ट्रेस में आ गए हो, नहीं समझ में आ रहा लाइफ को कैसे आगे बढ़ाया जाए, या फिर कुछ लोगों को रिश्ते इतने सारे दिखाए जा रहे हैं और आप अभी तक अपने पास्ट पर या फिर इस पर्सन के किसी रिप्लाई का वेट कर रहे हो कि येस होगा, नो होगा, मानेंगे नहीं मानेंगे, फाइनली होगा क्या, ये क्या चाहते हैं। बॉटम एडवेंचर। आप चाहते हो कि चाहे फैमिली इशू है, चाहे कैरियर इशू है, थर्ड पार्टी सिचुएशन, चाहे कोई अदर रोमांटिक पर्सन है या फिर इनकी वाइफ और इनके हस्बैंड हैं। समटाइम होता है कि आ, कोई डाइवोर्स का केस चल रहा होता है, कोई सेपरेशन होना होता है, तो आ, कुछ लोग रिलेशनशिप में आ जाते हैं कि जब पूरी तरह सेपरेशन हो जाएगा तब हम लोग मैरिज कर लेंगे। तो आप लोग चाहते हो कि ये अपनी वाइफ से, अपनी फैमिली से, थर्ड पार्टी कोई भी सिचुएशन हो उससे एडवेंचर दिखाएं, हिम्मत दिखाएं और आप लोगों के लिए एक स्टेप उठाएं। आप लोग थक चुके हो लगातार फ्लर्टियस लोगों से, उन लोगों से जो धोखा देते हैं, उन लोगों से जो मैनिपुलेट करते हैं, उन लोगों से जो हमेशा चीट करते हैं। आप लोगों के पास पास्ट लाइफ एक्सपीरियंसेस भी ऐसे हो सकते हैं जिसकी वजह से आपको लगता है कि इस पर्सन पर मुझे ट्रस्ट करना भी चाहिए या नहीं, ये कभी समझेंगे भी या नहीं। अंदर ही अंदर एग्जॉस्टेड हो रहे हो, आप हिम्मत दिखाना चाह रहे हो, मूव ऑन करना चाह रहे हो, बट मूव ऑन नहीं कर पा रहे हो। और आप लोग चाहते हो इस रिश्ते में नया step. Three of cups, celebration, Cancer, Pisces, Scorpio, Taurus, Virgo, Capricorn की एनर्जीज यहाँ पर हैं। आप लोग चाहते हो कि रिश्ता नेक्स्ट लेवल पे बढ़े और आप लोग एंजॉय करो, पीसफुल रहो, शांत रहो, गेट टुगेदर करो, इस पर्सन से मिलो। आप में से बहुत सारे लोग हो सकता है कि ऑनलाइन कनेक्शन बिल्डअप हुआ है और इस पर्सन से मिले भी नहीं हैं, तो आप लोग सोचते हैं कि शायद मिल जाएं तो बात जल्दी आगे बढ़े, बिकॉज मिलने से एनर्जी शिफ्ट होती है डेफिनेटली। तो गलत नहीं हो आप यहाँ पर। अब मैं चेक करती हूँ कि ये सब तो आपके रिश्ते में चल रहा है, आपके पर्सन, आपके पर्सन के दिमाग में क्या चल रहा है। आज हम उनका माइंड रीड करने वाले हैं। Please divine universe, archangels, guardian angels, holy spirit, spirit guides, please बताइए मेरे व्यूअर्स, मेरे सब्सक्राइबर्स जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं, उनके पर्सन के माइंड में क्या चल रहा है। शाइन, फर्स्ट कार्ड है शाइन का। तो आप लोगों के पर्सन ना इस time first thing is this कि करियर ओरिएंटेड मुझे बहुत ज़्यादा दिख रहे हैं। देखिए गाइस, जनरल रीडिंग होती है, अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग मैसेजेस होते हैं। तो इनके माइंड में ना, जिन लोगों की पर्सन की लाइफ में थर्ड पार्टी सिचुएशन कैरियर है, तो इनके माइंड में बहुत ज़्यादा ये चल रहा है कि मुझे शाइन करना है, मुझे ग्रोथ करनी है, मुझे हैप्पीली इस लाइफ में आगे बढ़ना है, जस्ट लाइक स्टार। ठीक है, 19 आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट डेट हो सकती है, 10 आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है, 28 आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है। एंड ये पर्सन शाइन करना चाहते हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं, ग्रोथ लाइफ में लेकर आना चाहते हैं। और अगर थर्ड पार्टी सिचुएशन फैमिली है तो फैमिली और आप में दोनों में कंपैटिबिलिटी बनाकर आगे बढ़ना चाहते हैं, किसी को स्ट्रेस देकर आगे नहीं बढ़ना चाहते हैं। क्लैरिटी ऑफ बिलीफ, कहीं ना कहीं इन पर्सन को काफ़ी कॉन्फिडेंस है अपने ऊपर, काफ़ी, अ, इस पर्सन को लगता है कि जब ये जो चाहते हैं ये वो अचीव कर लेते हैं, इन्हें वो अचीव करने से कोई भी नहीं रोक सकता। इस वजह से भी हो सकता है कि ये पर्सन अभी आपको ज़्यादा सीरियसली नहीं ले रहे। उन्हें लगता है कि अभी आप जो मर्जी बोलते रहें कि मेरे को रिश्ते दिखाए जा रहे हैं, मेरी मैरिज हो जाएगी एंड ऑल, इन्हें लगता है कि जब ये यस बोलेंगे तो ये आपको पा लेंगे। तो ये काफ़ी ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंट हैं एंड इन्हें लगता है कि सब कुछ अंडर इनके कंट्रोल के है, सब कुछ अंडर कंट्रोल है, वो भी इनके। और गलत नहीं है, होगा भी, अगर है तो डेफिनेटली कमेंट बॉक्स में बताना। और क्लैरिटी ऑफ बिलीफ, ये पर्सन भी कहीं ना कहीं ना इमोशनल मैटर से भाग रहे हैं, रिश्तों से भाग रहे हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी से भाग रहे हैं। इन्हें ऐसा लगता है कि अभी टाइम नहीं आया किसी भी रिश्ते को आगे बढ़ाने का। किसी पर विश्वास करने से ये पर्सन भी कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा डरते हैं। वन मोर कार्ड, ट्रस्ट। मैं विश्वास की बात ही कर रही हूँ और ट्रस्ट का कार्ड आ गया। तो डेफिनेटली ये पर्सन ना चाहकर भी इस रिश्ते पे ट्रस्ट, फेथ, विश्वास ऐसा नहीं है इन्हें नहीं है, लेकिन इन्हें लगता है कि अभी इन्हें टाइम चाहिए चीज़ों को और बारीकी से समझने के लिए। हो सकता है पास्ट लाइफ एक्सपीरियंसेस या इनकी फैमिली के साथ इनके रिलेशनशिप काफ़ी ख़राब रहते हैं, जिसकी वजह से ये किसी भी रिश्ते पर जल्दी से बिलीव नहीं कर पाते, राइट। तो न्यू बिगनिंग, रीस्टार्ट डेफिनेटली चाहते हैं। तीनों ही मेजर अरकाना है, तो ये पर्सन की लाइफ में एक डीप और मेजर ट्रांसफॉर्मेशन चल रहा है और ये person new beginning, new restart and fresh freshen up होना चाहते हैं इस रिश्ते में, इस रिश्ते को स्वीकार करना चाहते हैं। लेकिन उससे पहले जो इनके माइंड में चल रहा है वो ये चल रहा है कि मुझे ट्रस्ट करना चाहिए या नहीं। आपको अगर डाउट होता है कि ये पर्सन ट्रस्टवर्दी है या नहीं, तो डेफिनेटली इनको भी होता है। तो अपनी तरीके से ये आपको जज करते रहते हैं, ये आपको टेस्ट करके रहते हैं। मैजिशियन है ये पर्सन, अलग-अलग ट्रिक आजमाते हैं कि आप इनके लिए क्या कर सकते हो, किस हद तक जा सकते हो। ये लाइफ में आगे बढ़ रहे हैं, तरक्की की तरफ इनका काफ़ी ध्यान है, ग्रोथ की तरफ इनका काफ़ी ध्यान है, रिश्तों को समझने की, ट्रस्ट, ट्रस्ट करने की कोशिश कर रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंट हैं। इन्हें लगता है कि चीज़ें तो जब ये चाहें तब तो इनके हाथ से फिसल ही नहीं सकती, राइट। कुछ कार्ड्स और देख लेते हैं। अब मैं एक कार्ड निकालती हूँ कि आपको लेकर इनके मन में क्या है, मतलब आपको लेकर इनके दिमाग में क्या है, इनके मन में क्या है। ओम साई राम। फ्लो, फ्लो का कार्ड है, तो आपको लेकर इनके मन में बहुत कुछ है, बहुत कुछ है कहने को, सुनने को, बात करने को, एक्सप्रेस करने को। लेकिन हो क्या रहा है कि ये पर्सन ना एकदम ठंडे बैठे हैं, कोल्ड बैठे हैं, कोई एक्शन नहीं ले रहे हैं, चीज़ों को बस ऑब्जर्व करने में लगे हैं, सोचने में लगे हैं और हार्ट चक्रा इनका चाहकर भी पूरी तरह से ओपन अप नहीं हो पा रहा है। ब्रेन बहुत चला रहे हैं, थर्ड आई चक्रा बहुत चला रहे हैं, समझने की कोशिश कर रहे हैं, अंडरस्टैंड करने की कोशिश कर रहे हैं, ट्रस्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अभी उस पोजीशन में नहीं है कि जब इन्हें लगे कि एकदम से कोई स्टेप लेना है।
हील हो रहे हैं ये पर्सन, ऐसा नहीं है कि आपके साथ ये पर्सन हील नहीं हो रहे, नेगेटिविटी की तरफ जा रहे हैं, वो सब नहीं है। ये पर्सन हील हो रहे हैं, पहले से मैच्योर हो रहे हैं, रिश्तों की वैल्यू को समझ रहे हैं, आपकी वैल्यू को समझ रहे हैं, लेकिन अभी एकदम एक्शन लेने की सिचुएशन में नहीं है। गो विद द फ्लो चलने की सिचुएशन में है, शांत रह के चीज़ों को समझने की सिचुएशन में है, हार्ट चक्रा को ओपन करने की सिचुएशन में है और धीरे धीरे आप पर ट्रस्ट करना, आप पर बिलीव करना, आपको समझना, इस रिश्ते को समझना, ये सब प्रयास इनके थ्रू चल रहे हैं आपके लिए। और card sadness, sadness and isolation. ये पर्सन भी कहीं ना कहीं काफ़ी परेशान हैं, काफ़ी अकेले हैं, काफ़ी तन्हा हैं। अगर आपको लगता है कि अपनी लाइफ में बहुत एंजॉय कर रहे हैं तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये पर्सन भी काफ़ी आइसोलेटेड हैं, काफ़ी सैड हैं, काफ़ी तन्हा हैं। ये जताएँ चाहे ये ना जताएँ, और ऑब्वियसली ये अपना अधूरापन दूर करना चाहते हैं, आपसे बात करना चाहते हैं, आपके कॉन्टेक्ट में आना चाहते हैं, लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि अभी कोई एक्शन नहीं लेना चाहते, जिसकी वजह से हो सकता है कभी आप लोग परेशान हो जाते हो और आप लोग इनसे फाइट करते हो, लेकिन इस इनकी सिचुएशन वो ये है ही नहीं कि एक्शन लें। अभी आपको समझना चाहते हैं, इस रिश्ते को समझना चाहते हैं, लीप ऑफ फेथ लेना चाहते हैं। अब मैं चेक करती हूँ इनके मन में क्या चल रहा है। इनके मन में चल रहा है new vitality. Amazing, amazing, really new beginning, new start, दोबारा से ट्रस्ट करना, लीप ऑफ फेथ बनाना, रिश्ते को रीस्टार्ट रीबिगन करना, फ्रेशन अप करना, लाइफ में हैप्पीनेस लाना, एंजल्स की ब्लेसिंग्स लाना और सातों रंगों से खुशनुमा ज़िंदगी में आगे बढ़ना। ये इनकी मन की फीलिंग्स है आपके लिए। इनका हार्ट आपके साथ रीयूनियन चाहता है, मैरिज चाहता है, रिकन्सिलेशन चाहता है। One more card, take the lead. ये आपके रिश्ते की लीड लेना चाहते हैं, ये आपके रिश्ते में लीप ऑफ फेथ लेना चाहते हैं। ये पर, पर्सन इस रिश्ते में नई शुरुआत चाहते हैं। ये पर्सन इस रिश्ते में एक फादर फिगर बनना चाहते हैं कि जहाँ पर ये पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी इस रिश्ते के लिए उठा पाएँ। राइट? वन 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 बहुत ज़्यादा है यहाँ पर, और नेक्स्ट है three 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 three. Definitely three twenty one या फिर ट्वेल्व भी आपके लिए इंपॉर्टेंट डेट्स हो सकती हैं, थर्टी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है। अब मैं चेक करने वाली हूँ कि इस रिश्ते में आगे क्या होगा। मैंने क्या सोच रहे हैं वो बता दिया, इनके मन में क्या चल रहा है वो भी बता दिया। नेक्स्ट इनका मूव क्या होगा? डिटैच।
One more card, refusing to see. देखिए, अगर अभी आप इन पे प्रेशर डालेंगे किसी भी तरीके का कि अभी मैरिज कर लो, मेरी फैमिली मेरे लिए रिश्ते देख रही हैं, क्योंकि आपको भी कमिटमेंट चाहिए और आप लोग कमिटमेंट मैरिज के लिए ऑब्सेस हो रहे हो काफ़ी ज़्यादा, क्योंकि आपको भी कभी लगता है कि इन फ्यूचर अगर इस पर्सन ने हाँ नहीं किया तो आप तो बीच में अटक जाओगे, स्टक हो जाओगे और आप किसी पे स्टक होना नहीं चाहते। जो कि मुझे स्टार्टिंग से ही वाइब्रेशन आ रही है कि कमिटमेंट और कन्फेशन का इशू बहुत सारे लोगों के दरमियान चल रहा है। और, और आप लोग में, आप, आप लोगों में से कई लोग ये भी बोलते हैं कि हमारी फैमिली हमें रिश्ते दिखा रही है ताकि इस पर्सन से कमिटमेंट मिल जाए, लेकिन ये पर्सन बस ऑब्जर्व करते जा रहे हैं और ज़्यादा कोई एक्शन नहीं ले रहे। और आपको समटाइम लगे कि, अ, you guys are completely obsessed for commitment, for confession. अगर आप लोग इन्हें प्रेशराइज करोगे, if you will pressurise them, then definitely ये पर्सन खुद को डिटैच कर लेंगे, आपसे बात करना कम कर देंगे और बोल देंगे कि जहाँ रिश्ता देख रहे हैं वहाँ मैरिज कर लो। नॉट लाइक ये नहीं बोलेंगे नॉट इंटरेस्टेड, ये बोलेंगे कि भाई टाइम लगती हैं चीज़ें, टाइम लेती हैं, एकदम से कैसे, ठीक है। इलेवन और टू का कार्ड है, इलेवन डेट आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है, टू इंपॉर्टेंट हो सकती है, ट्वेंटी इंपॉर्टेंट हो सकती है। एंड बॉटम से मैं चेक करूँ तो स्ट्रेंथनिंग बॉन्ड्स, ये पर्सन की ओवरऑल नेक्स्ट एक्शन है, ओवरऑल एनर्जी है for the next action, strengthening bond. ये पर्सन चाहते हैं कि टाइम के साथ आप दोनों का रिश्ता गहरा बने, डीप बने, डेंस बने। ये पर्सन कोई भी जल्दबाजी में डिसीजन नहीं लेना चाहते। आप लोग अपनी जगह सही हो कि आप लोगों के अपने फियर हैं, इस पर्सन की अपनी जगह फियर हैं। देखिए, हर एक को अपनी लाइफ में जीने का अधिकार होता है, हर एक को अपनी लाइफ में अपने अकॉर्डिंग जीने का अधिकार होता है। इस पर्सन को लगता है कि विद टाइम जो है हमारे इनके और आपके बॉन्ड अच्छे बन सकते हैं, लेकिन जल्दबाजी का मैटर ये हैंडल नहीं कर सकते, चाहे फिर इशू इनकी फैमिली का हो, इशू इनकी सोसाइटी का हो, इशू कोई थर्ड पार्टी सिचुएशन का हो, या फिर इशू ये हो कि आपको हर हाल में कमिटमेंट चाहिए, आप विदाउट कमिटमेंट आगे नहीं बढ़ सकते। तो ये पर्सन डेफिनेटली बोलेंगे कि भाई जैसा आपको ठीक लगे, अगर कोई अच्छा पर्सन मिलता है तो definitely you, you can go ahead with them, okay, ये ऐसा बोल सकते हैं। और देखिए इन दोनों चीज़ों में ये सैड है, डिटैच होने पर भी ये सैड है, रिफ्यूजिंग टू सी कहने पर भी ये सैड है, दोनों सिचुएशन में ये सैड है, हैप्पी नहीं है, लेकिन एकदम से एक्शन भी नहीं ले रहे हैं कि मतलब ऐसा नहीं लग रहा कि हाँ भाई आप जा रहे हो तो तुरंत मुझे एक्शन लेना है। अब मैं एक कार्ड और निकालती हूँ कि अगर आप सही में इनके ये वर्ड सुन के मूव ऑन कर जाते हो तब ये पर्सन क्या करेंगे, क्या ये आपसे कांटेक्ट करने की कोशिश करेंगे या फिर बोलेंगे कि भाई गए तो गए, मुझे कुछ नहीं करना। देखते हैं, प्लीज़ डिवाइन बताएँ।
नथिंगनेस, नथिंगनेस का कार्ड है। एंड बॉटम से मैं चेक करूँ तो पास्ट लाइफ्स। इस पर्सन के डेफिनेटली पास्ट लाइफ इश्यूज हैं, पास्ट लाइफ ट्रॉमास हैं, आपके हो सकते हैं, इनके हो सकते हैं, तभी दोनों का फियर एक दूसरे को मिरर कर रहा है। एक और कार्ड निकालूं तो सिजोफ्रेनिया। ये पर्सन ना अगर आप मूव ऑन कर भी जाते हैं, बात करनी कम कर भी देते हैं, तो एकदम से कोई स्ट्रॉन्ग एक्शन लेते हुए तो नहीं दिखाई देते, बट एक ऐसी सिचुएशन में ज़रूर दिखाई देते हैं जहां ना तो आपके साथ रह पा रहे हैं, ना आपके बिना रह पा रहे हैं, आपके साथ अपनी मर्जी से नहीं आ पा रहे हैं और आपके बिना भी जब आपने इनसे बात करनी बंद कर दी तो भी नहीं जी पा रहे हैं। इन्हें लगेगा कि इनकी दुनिया ख़त्म हो गई और आप लोगों का पास्ट लाइफ कनेक्शन है, ये इसको समझेंगे। Then with time, with six months और सिक्स सिक्स वीक्स, ये पॉसिबिलिटी रहेगी कि ये पर्सन खुद से आपकी तरफ विजिट करें, फुल कॉन्फिडेंस, पावर और अथॉरिटी के साथ कि अब इन्हें इस रिश्ते में रिस्पॉन्सिबल बनना है, इस रिश्ते की लीड लेनी है, लेकिन एकदम से नहीं। आप लोग मुझे soulmate कनेक्शन में दिखाई दे रहे हो एंड मुझे ये कनेक्शन ग्रो होता विद टाइम तो डेफिनेटली दिखाई दे रहा है, बट हरी और वरी में नहीं। अगर ऑब्सेशन है एकदम कमिटमेंट, कन्फेशन और मैरिज करने का, तो डेफिनेटली चीज़ें ख़त्म हो सकती हैं, जो कि मुझे कार्ड्स बता रहे हैं। अगर वेट करते हो तो चीज़ें आगे बढ़ सकती हैं, लेकिन प्लीज़ ये जनरल रीडिंग है तो आप लोग ये मत कहना कि हम वेट करेंगे एंड ऑल। सब लोगों की अपनी पर्सनल चॉइस है, पर्सनल लाइफ है, कई चीज़ें मैटर करती हैं और ये किसी की पर्सनल रीडिंग नहीं है। रेस्ट अगर रेजोनेट कर रही है तो वेल एंड गुड, डिसीजन आप लोगों का खुद का है। वन मोर कार्ड चेक करते हैं। अंडरस्टैंडिंग, मुझे लग रहा है कि आपके जाते ही ये पर्सन आपको अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे, इस रिश्ते को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे, आप लोगों के पास्ट लाइफ के कनेक्शन को समझने की कोशिश करेंगे, एकदम खो जाएंगे आपकी यादों में, आपके, आपके बारे में बहुत ज़्यादा सोचेंगे, सारी दुनिया से डिटैच हो जाएंगे, तन्हा हो जाएंगे एंड then ये रिकन्सिलेशन, रीयूनियन और मैरिज की तरफ with commitment, with authority, with power आगे बढ़ेंगे। ठीक है, आपके लिए क्या एडवाइस है, मैं एक एडवाइस कार्ड निकाल देती हूँ सो that आप लोगों को पता चले कि आपको क्या करना चाहिए। एंड साथ ही में मैं इस रीडिंग का एंड करती हूँ। होप कि रेजोनेट करी होगी, होप पसंद आई होगी। इंटेंसिटी, कुछ लोगों का कैरियर भी अभी पूरी तरह बिल्ड नहीं है, तो अपने कैरियर पे आप लोगों को फोकस करना है। लेटिंग गो, जो सिचुएशन अभी वर्क नहीं कर रही है उसको लेट गो करना है, ठीक है, बिकॉज ज़्यादा उसके लिए ऑब्सेस हो जाएंगे तो वो सिचुएशन वर्क नहीं करेगी, वो रिश्ता बिल्कुल हाथ से निकल जाएगा। तब तक अपने कैरियर, अपने इंडिपेंडेंसी पर वर्क कीजिए। और आपकी सोल तो डेफिनेटली इनकी तरफ खींचेगी बिकॉज कनेक्शन इतना डीप और डेंस है, soulmate कनेक्शन है।
अवेयरनेस, आप लोगों को स्पिरिचुअल अवेकन होना है, मेडिटेशन करनी है, जिससे आपका मन, दिल और दिमाग शांत रहे और आपको क्या करना है क्या नहीं करना है राइट guidance मिले। And bottom is moment to moment. ये जर्नी, ये लाइफ, ये रिश्ता धीरे धीरे step by step go with flow तो आगे बढ़ सकता है, लेकिन हरी एंड वरी एंड किसी भी तरह की जल्दबाजी में बिल्कुल नहीं। तो ये थी आप लोगों की रीडिंग। तो मोमेंट टू मोमेंट चलिए, सोच समझ कर आगे बढ़िए, स्टेप बाय स्टेप, और ज़्यादा ऑब्सेस ना होए, ना तो इस पर्सन को लेकर, ना इस रिश्ते को लेकर, ना किसी सिचुएशन को लेकर। मेंटल पीस होना बहुत ज़रूरी है। सिचुएशन कोई नहीं आपके फेवर में हो रही है तो लेट गो करना बहुत ज़रूरी है। तो ये थी आप लोगों की रीडिंग। होप रेजोनेट की होगी, होप पसंद आई होगी। फॉर मोर क्लैरिटी आप लोग पर्सनल पेड रीडिंग्स भी बुक करा सकते हो, उसकी डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। Bye for now, have a good day, take care, love you.